नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम लोग jpsc पीटी का जो सेकंड पेपर है उसको हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं। हम लोग आज पढ़ेंगे मांझी परगना शासन व्यवस्था। इसे एक प्रश्न आएगा तो दो नंबर का होगा। हम लोग इसके पहले तीन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, मुंडा, नागवंशी और पढ़ा शासन व्यवस्था हम लोग पढ़ लिए हैं। आज चौथा हम लोग पढ़ेंगे मांझी परगना शासन व्यवस्था। तो सबसे पहले यह प्रश्न उठता है कि ये मांझी परगना शासन व्यवस्था झारखंड के किस जनजाति के लिए से रिलेटेड है। तो नाम है मांझी परगना, इससे हम लोग को पता नहीं चलता है, तो ये संथाल जनजाति से संबंधित है। ठीक है, संथाल जनजाति से संबंधित है मांझी परगना शासन व्यवस्था। तो सबसे पहला प्रश्न है कि ये जो संथाल संथाली लोग जो थे उनका प्रजाति क्या है? तो प्रोटो ऑस्ट्रोलॉयड इनका प्रजाति है। इनकी भाषा है संथाली। और दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार झारखंड में संथालियों की संख्या सत्ताईस लाख चौवन हज़ार सात सौ तेईस है। संथाल सबसे बड़ी जनजाति है झारखंड की। ठीक है, इसके अलावा इसके बाद हम लोग देखेंगे ये निवास कहाँ कहाँ करते हैं। तो सामान्यतः ज़्यादातर दुमका, देवघर, गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़, इसके अलावा बोकारो, धनबाद, हजारीबाग, चतरा, गिरिडीह आदि जिलों में भी छिटफुट ये पाए जाते हैं, मतलब निवास करते हैं। तो अब प्रश्न ये उठता है कि क्या संथाल जो थे वो मूल निवासी थे संथाल परगना के? नहीं, संथाल परगना में पहाड़िया जनजाति के माल पहाड़िया और सौर्य पहाड़िया, यही दोनों जनजाति के लोग वहाँ पे पहले से निवास करते थे। तो कौन कौन लोग थे संथाल परगना में? पहाड़िया जनजाति, तो माल पहाड़िया और सौर पहाड़िया, सौर पहाड़िया, यही जनजाति के लोग वहाँ पहले से लोग निवास करते थे। और ये संथाल जो थे ये हजारीबाग के पास, संथाल का मूल निवास कहाँ था? संथालियों का संथालियों का मूल निवास हजारीबाग के पास था। हजारीबाग के छः चंपा संथालियों का मूल निवास था हजारीबाग के पास छः चंपा एक जगह है, वहीं के ये निवासी थे। तो जब ये मोहम्मद बिन तुगलक का शासनकाल था, वो लगभग तेरह सौ चालीस ईस्वी के आसपास का ये घटना है। उस समय में उनका जो सेनापति था वो छः चंपा संथालियों का जो निवास स्थान था वहाँ पर आक्रमण किया और ये लोग वहाँ से किससे बचने के लिए, मोहम्मद बिन तुगलक के सेनापति, मोहम्मद बिन तुगलक का सेनापति से बचने के लिए ये लोग क्या किए कि यहाँ से ये लोग भागना शुरू किए। हजारीबाग से भाग भागते हुए ये लोग पहुँच गए पुरुलिया वाला क्षेत्र में, मतलब पश्चिम बंगाल में पहुँचे। हजारीबाग से ये लोग भागे कहाँ, पश्चिम बंगाल का क्षेत्र में। और तो यहाँ पे ये चले गए, ये लगभग ये पुरुलिया वाला क्षेत्र था, ठीक है, इस जगह पे लोग चले गए और यहाँ जा कर के लोग बसे। फिर यहाँ से यहाँ से भी ये लोग धीरे धीरे ये लोग चले गए संथाल परगना, संथाल परगना में चले गए ये लोग। जब संथाल परगना में गए तो वहाँ पर पहले से ऑलरेडी थे कौन कौन, माल पहाड़िया और सौर पहाड़िया जनजाति के लोग। और जब संथाली जब वहाँ जा कर के निवास करने लगे तो वहाँ इन लोगों को दिक्कत होने लगा। तो ये पहाड़िया पहाड़िया और संथालियों में विद्रोह छिड़ा। तो संथाली पहाड़िया और संथाली दोनों आपस में युद्ध करने लगे। सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में अंग्रेज़ों का आगमन हुआ बक्सर युद्ध के बाद। और जब उनको जब दीवानी मिल गया तो वो धीरे धीरे अपना पांव पसारने लगे संथाल परगना एरिया में भी। तो सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में ये लोग पहुंच गए संथाल परगना और यहाँ आकर के ये पहाड़िया जनजाति और संथाल जनजाति के बीच में युद्ध कराने लगे और यहाँ कूटनीति का प्रयोग करना शुरू किए और फूट डालो राज करो नीति के तहत दोनों जनजाति में लड़ाई लगा दिए। तो जब लड़ाई लग गया तो ये लोग में पहले से भी था दुश्मनी और ये आग में घी का काम किया और ये लड़ाई जो है वो विस्तृत रूप ले लिया। उसी समय अट्ठारह सौ उन्नीस में भागलपुर के तत्कालीन दंडाधिकारी थे सदरलैंड, संयुक्त दंडा दंडाधिकारी थे सदरलैंड। ये सरकार के पास इस बात को पहुंचाए कि ये लोग का जो लड़ाई है इसको अलग अलग माने इन लोग का बंटवारा कर दिया जाए, इनका क्षेत्र ये होगा, इनका क्षेत्र ये होगा, इस तरह से करके ये उनके पास सरकार के पास प्रस्ताव रखे, जो अट्ठारह सौ बत्तीस तैंतीस ईस्वी में इसको इस पे काम हुआ और अट्ठारह सौ बत्तीस तैंतीस ईस्वी में दामिन ए कोह की स्थापना की गई। तो ये दामिन ए कोह क्या था? तो वो राजमहल का पहाड़ी का क्षेत्र था। तो राजमहल के पहाड़ी के क्षेत्र पे ऊपर वाला जो भाग था उस पे उसको दे दिया गया। ऊपर वाला जो भाग था पर्वतीय भाग, जो पर्वतीय भाग था वो दे दिया गया पहाड़िया लोग को, और जो तलहटी का भाग था, जो नीचे का जो भाग था, तलहटी का भाग ये दे दिया गया संथाल लोगों को, संथाल को दे दिया गया। तो ये दामिन कोह का जो क्षेत्र था वो लगभग तेरह सौ अड़तीस वर्ग मील में ये फैला हुआ था। दामिन कोह तेरह सौ अड़तीस ईस्वी तेरह सौ अड़तीस वर्ग मील में फैला हुआ था और इसको दो भाग में बांटा गया। ऊपर वाला भाग को दे दिया गया पहाड़िया लोग को, जिसपे माल पहाड़िया और सौर पहाड़िया रहने लगे, और नीचे का जो भाग था तलहटी वाला भाग, ये संथाल संथालियों को दे दिया गया। तो संथालियों को जो एरिया मिला वो लगभग पाँच सौ स्क्वायर ये माइल था। पाँच सौ स्क्वायर माइल एरिया इन लोगों को मिला। इसी को हम लोग बोलते हैं दामिने को। इसके बाद धीरे धीरे ये इन लोग का राजपाट चलने लगा और लगभग अट्ठारह सौ इक्यावन ईस्वी में अट्ठारह सौ इक्यावन ईस्वी में इनकी गांव की संख्या लगभग तेरह सौ के आसपास हो गई थी। गांव की संख्या हो गई लगभग तेरह सौ के आसपास।
जब अठारह सौ छप्पन में जब संथाल विद्रोह होता है, संथालों की हार हो जाती है, तो उसी समय में अठारह सौ छप्पन में ही जॉर्ज यूल वो क्या किए कि वो एक यूल रूल दिए। यूल रूल क्या था? इसमें manjhi shasan vyavastha को मान्यता दी गई थी और उसको सिर्फ अलग किया गया, मर्डर को, बलात्कार जैसे कुकृत्य जो थे उनको अलग कर दिया गया था manjhi shasan vyavastha से। मतलब ये लोग इस पे फैसला नहीं सुना सकते थे। इसके बाद ये प्रक्रिया आगे बढ़ती है। तो ये जो manjhi shasan vyavastha जो था ये किस पे निर्भर, किस पे था, किस पे बेस्ड था, किस पे आधारित था? तो ये सौरिया पहाड़िया मांझी व्यवस्था सौरिया पहाड़िया की शासन व्यवस्था पर आधारित थी, शासन व्यवस्था पर आधारित थी। कहने का मतलब है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पूछेगा कि manjhi shasan vyavastha किस शासन व्यवस्था पर आधारित थी, तो हम लोग उसका आंसर लिखेंगे सौरिया पहाड़िया की शासन व्यवस्था पर आधारित थी। ये लोग जब रहने लगे थे संथाल परगना क्षेत्र में, तो ये रह रहे थे सौरिया पहाड़िया और माल पहाड़िया के साथ में, तो ये लोग सौरिया पहाड़िया का जो शासन व्यवस्था था उसको एडॉप्ट कर लिया और उसी को उसी का नाम manjhi shasan vyavastha के रूप में परिणत हुआ, जिसको कौन चलाया? संथालियों ने। तो संथालियों की शासन व्यवस्था का नाम सौरिया पहाड़िया की शासन व्यवस्था पर आधारित था, जिसका नाम बाद में मांझी शासन manjhi pargana शासन व्यवस्था कर दिया गया। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे ये मांझी शासन manjhi pargana शासन व्यवस्था है क्या। ये manjhi pargana शासन व्यवस्था को हम लोग चार स्तरीय बनाते हैं, मतलब ये चार स्तरीय था ही। चार स्तरीय में क्या था? पहला स्तर हो गया गांव, उसके बाद दूसरा स्तर हो गया देश, तीसरा स्तर हो गया परगना, चौथा स्तर हो गया दिशुम परगना। तो पहला स्तर जो है गांव, ये सबसे निचले कोटि का था। इसमें क्या हुआ कि इसके गांव का जो प्रधान होता था इसको हम लोग मांझी के नाम से जानते थे। देश का जो प्रधान होता था उसको देश मांझी या मोड़े मांझी कहते थे। परगना का जो प्रधान होता था उसको परगनायत, और दिशुम परगना को दो भाग में बांटा गया, एक हो गया दिशुम परगनायत उसका प्रधान हो गया, एक हो गया लोबीर सेंद्रा। लोबीर लोबीर सेंद्रा जो है ये उच्चतम न्यायालय था। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि पाँच से आठ गांव मिला तो बन गया देश, पंद्रह से बीस गांव मिला तो परगना, और कुछ ये परगना में भी जो यदि केस का यदि सॉल्यूशन नहीं निकलता था तब वो जाता था दिसुम परगना में, और वहाँ भी जैसा जैसा केस होता था उसी हिसाब से काम किया जाता था।
तो जो गांव था हमारा सबसे निचला स्तर का, उसमें कौन कौन पदाधिकारी होते थे उसके बारे में हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो ये पांच थे पहले, मांझी, जोग मांझी, पारणिक, जोग पारणिक और गाड़ेत। ये पांचों का अलग अलग काम था। मांझी इसका प्रधान था, मांझी के सहायता के लिए बाकी ये अन्य चार थे। ठीक है, अब हम लोग इसका देखते हैं कि मांझी का काम क्या क्या था। गांव का प्रधान कौन होता है? मांझी। तो मांझी के काम क्या क्या हैं उसको हम लोग देख रहे हैं। तो अनाथ, शोषित, उत्पीड़ित, विधवा, इन लोगों के अधिकारों की रक्षा करना, ये काम किसका था? मांझी का। इसके अलावा वो जो माने सारा चीज़ को वो देखभाल करता था। बाद में लगान वसूलने का भी काम उसको दे दिया गया था। धर्म कर्म के लिए नैतिक रूप से यही जिम्मेवार था। जमीन से संबंधित जितने भी विवाद होते थे उसका निपटारा कौन करता था? मांझी, गांव स्तर पर। जोग मांझी का काम क्या है? तो जोग मांझी मांझी का सहयोगी होता है। शादी विवाह संबंधी कार्य तथा उससे संबंधित वादों का निपटारा यही करता है। और लड़का लड़की का जो चरित्र को देखना होता है वो भी काम इसी का है। तलाक भी यही देखता है जोग मांझी। इसके बाद है तीसरा पारणिक। इसका नाम बहुत सारा मिलेगा, कहीं कहीं मिलेगा प्राणिक, प्रणिक, पारणिक। तो मांझी की अनुपस्थिति में मांझी का काम यही देखता है, इसलिए इसको उप मांझी का भी दर्जा प्राप्त है। जो अपराध के लिए जो दंड निर्धारित किया जाता था वह दंड कौन करता, कौन निर्धारित करता था? तो पारणिक। ठीक है। चौथा है जोग पारणिक। तो ये हरकारा हरकारा की भूमिका निभाता था, ये मांझी का सहायक होता था। गाडेत जो है वो सूचना का आदान प्रदान करता था और ये सचिव का भूमिका में होता था। जैसे कोई भी मीटिंग हो, कोई भी कोई भी मीटिंग का आयोजन करना, ये गाडेत का काम था। इसका सूचना गांव वालों को देना, गांव वालों का सूचना ला करके मांझी को पहुंचाना, ये काम था गाडेत का। अब हम लोग देखें यहाँ पर पांच था, तो इन पांच के कारण, इन पांच पदों के कारण पंचायत को कहा जाता था मांझी पंचायत, माने जो गांव का जो पंचायत था उसको कहा जाता था मोडे होड। इसका मतलब होता है, इसका शाब्दिक अर्थ होता है पांच आदमी, पांच आदमी। तो संथाल माने मांझी परगना शासन व्यवस्था में गांव का जो पंचायत था उसका ये पांच आदमी देखभाल करते थे। उनको हम लोग पंचायत को मोडे होड भी कहा जाता था क्योंकि उसमें पांच आदमी शामिल थे।
इसके अलावा इन पांचों के अलावा भी कुछ कुछ लोग थे जो इनके शासन व्यवस्था में सहयोग करते थे। अब हम लोग बारी बारी से उसको देखते हैं। यहाँ हम लोग ये देखें, ये जो पांचों पद जो था, मांझी, जोग मांझी, पारनिक, जोग पारनिक और गाड़ेत, ये पांचों पद का चुनाव होता था। मतलब यहाँ पे गणतंत्रा गणतंत्रात्मक व्यवस्था लागू थी, तो चुनाव के द्वारा इनको प्रतिवर्ष चुना जाता था। ठीक है, ये पांचों पद को, इसका चुनाव कब होता था? तो संथालियों का जो वर्ष शुरू होता था वो माघ वर्ष, माघ माह से शुरू होता था। माघ माह में एक भागसीम त्यौहार मनाया जाता था। माघ माह में भागसीम त्यौहार मनाया जाता था। इसी त्यौहार के दिन संथाली अपने इन पांचों पदों का चयन करते थे, चुनाव करते थे, और ये प्रत्येक वर्ष होता था। बाद में धीरे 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 ये पांचों पद को वंशानुगत कर दिया गया। ये पांचों पद वंशानुगत हो गए। अब हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर ये पांचों पद पांचों पदों को या मांझी की सहायता के लिए कौन कौन से लोग को और रखा गया था। तो भागदो प्रजा, इसका नाम ही है प्रजा। प्रजा का मतलब होता है जनता। जैसे कोई भी मीटिंग होता है तो मीटिंग में गांव के जो कुछ चुनिंदा लोग होते हैं उनको बुलाया जाता है। तो यहाँ भी ये भागदो प्रजा में प्रत्येक टोला से एक या दो जो विशिष्ट व्यक्ति होते थे, गांव के सम्मानित व्यक्ति होते थे, उनको इसमें चुना जाता था। उनको उस मीटिंग में बुलाया जाता था, जिसका नाम दिया गया भागदो प्रजा। इसके बाद है लासेर टैंगैया। तो लासेर टैंगैया होता क्या है? ये संगठनात्मक प्रमुख होता है। ये बाहर से जो आक्रमण होता था उससे उस गांव को लोग को बचाया जाता था। तो इसका काम बाहर से आक्रमण होता उसको बचाने का काम करते थे लासेर टैंगैया। इसके बाद है नायके। ये पूजा पाठ करते, धार्मिक पूजा पाठ जो भी होता था वो काम नायके का था। और धार्मिक पूजा पाठ में जो उनको जो दंड देना होता, जो फैसला सुनाना होता था, वो फैसला भी यही करते थे नायके। इसके बाद है कुडाम नायके। तो यहाँ हम लोग को वर्ड से भी पता चलता है, यहाँ नायके, नायके का काम था पूजा पाठ कराना, तो यहाँ सेम चीज़ है कुडाम नायके। जैसे वो हम लोग देखे थे बैगा, तो बाहरी देवी देवता के लिए थे वो, तो यहाँ भी गांव के बाहरी देवी देवता का पूजा पाठ का काम था कुडाम नायके का। ठीक है, अब हम लोग चलते हैं देश पे। गांव के बाद है देश मांझी। तो गांव में हो गया वो हम लोग उसका पढ़ लिए थे उसका कि कौन कौन लोग उसमें शामिल होता है। जब यदि गांव में जब फैसला नहीं हो पाता है तो वो चला जाता है देश में। तो देश में ये जो पाँच से आठ गांव मिलकर के देश बना था, तो इनके जो मांझी थे इनको उसमें शामिल करके रखा जाता है और यहाँ पर सामाजिक समस्याओं पर निर्णय लिया जाता है।
ठीक है, जो सामाजिक समस्या है उसी पे निर्णय होता है देश में। तो देश मांझी इसको बोलते हैं। जो पाँच पाँच या आठ गांव के जो मांझी होते हैं उनके जो समूह हुआ उसको हम लोग बोलते हैं देश मांझी या मोड़े मांझी। तो मोड़े का मतलब हम बताएं कि उसका मतलब होता है पाँच। इसके बाद है जब यहाँ भी फैसला नहीं होता है तो फिर अगला जाता है परगना में। तो परगना का जो हेड होता है उसको बोलते हैं परगनायत, गांव के मांझियों का प्रधान होता है यह। उसके बाद ये पंद्रह से बीस गांव का जो मांझी हुआ उसका ये हेड हुआ परगनायत। इसके बाद चला गया दिशुम परगना में। तो दिशुम परगना में जब यहाँ भी फैसला नहीं हो पाता है तो वो चला जाता है दिशुम परगना में। तो दिशुम परगना का हेड होता है दिशुम परगनायत, ठीक है, दिशुम परगनायत इसका हेड होता है। और अब हम लोग देखेंगे जो मांझी का जो न्यायालय होता है उसको हम लोग बोलते हैं सेंद्रा परिषद या शिकार परिषद। तो ये न्यायालय जो है ये दो तरह का दंड सुनाता है, एक को बोलते हैं हम लोग करेला और दूसरा को बोलते हैं बिटलाहा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। करेला जो है वो छोटा मोटा जो दंड होता है उसको हम लोग बोलते हैं करेला। ये एक रुपया पचास पैसा दंड इसमें लगाया जाता है। अब बिटलाहा जो है ये कब लगाया जाएगा बिटलाहा दंड? तो समगोत्रीय विवाह होगा तो, यौन अपराध होगा तो, और डायन बिसाही का मामला होगा तो, वैसे यही तीन केस में बिटलाहा दंड लगाया जाता है। ठीक है, तो इसमें होता क्या है कि लोगों को भोज भात कराया जाता है। ठीक है, खस्सी वस्सी कटेगा और वो सब लोग खाएगा पिएगा। तो ये बिटलाहा दंड जो है वो समाज का बहिष्कार का है, समाज से उसको निष्कासित करने का है। ये तीन ही केस में लगाया जाता है। इसके बाद है ये लोबीर सेंद्रा, हम लोग यहाँ लिखे थे लोबीर सेंद्रा, तो ये उच्चतम न्यायालय है। ठीक है, संथालियों का उच्चतम न्यायालय है लोबीर सेंद्रा। ये आज आज भी ये स्थित है पुरुलिया के अयोध्या पहाड़ में ये जगह है। और इसका पवित्र स्थल है मांझी थान, जाहेर थान, ससान और अखड़ा। मांझी थान कहने का मतलब है सिंगबोंगा। सिंगबोंगा इन लोगों के सबसे बड़े देवता हैं, उनको बोलते हैं सिंगबोंगा। इनका जो स्थल है वो गांव के बीच में होता है। इसके बाद होता है जाहेर थान, इसको बोलते हैं हम लोग ग्राम देवता, जो गांव के एक कोना में स्थापित किया जाता है। ससान होता है जहाँ पर अंतिम संस्कार किया जाता है, तो उस स्थान को बोलते हैं ससान। और अखड़ा जहाँ पर मीटिंग या नाच गान किया जाता है, मनोरंजन का जो स्थल होता है उसको हम लोग बोलते हैं अखड़ा। तो मांझी परगना शासन व्यवस्था को मैंने यहाँ पे पूरा कोशिश किया है कि सारे पार्ट को कवर कर दें। इसके बाद हम कुछ क्वेश्चन का सेट भी देंगे जो आप सॉल्व करके देख लीजिएगा कि आपको समझ में आया या नहीं। तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे दूसरों को भी फ़ायदा हो। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।